हे गाइस, देखो बाजार में गिरावट देखने को मिला है क्योंकि बहुत ज़्यादा जो है प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिला है। जब बाजार नीचे था तो लोगों ने ध्यान नहीं दिया होगा, अब बाजार बहुत ज़्यादा ऊपर जा चुका है तो प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल रहा है, तो अब बाजार में थोड़ी बहुत गिरावट देखने को मिलेगी। लेकिन फिर भी मैं आपको बता रहा हूँ कि बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिसे गिरावट में ठुकराना नहीं चाहिए, उसको प्रॉपर स्टडी करना चाहिए और बाय ऑन डिप करने की स्टडी करना चाहिए। देखो यहाँ पर कोई रिकमेंडेशन नहीं दिया जा रहा आपको खरीदने बेचने के लिए, वो तो बात की बात है, लेकिन मैं आपको क्या बोल रहा हूँ कि गिरते हुए बाजार में चीज़ें और सस्ती हो जाती है। तो यहाँ पर क्या होता है कि आपको और ज़्यादा प्रॉपर स्टडी करना है और देखना है। कुछ ऐसे स्टॉक हैं जो गिरते हैं तो और गिरते चले जाते हैं, कुछ ऐसे स्टॉक हैं जो गिरते हैं टेम्परेरी, जो आपको एडवांटेज देते हैं, तो आप वहाँ पर उसका एडवांटेज ले सकते हो। तो देखिए एक ऐसी कंपनी के बारे में जानकारी दे रहा हूँ जिसके बारे में सबसे पहले आपको समझना है कि ये कंपनी करती क्या है और फिर इसके ऊपर आपको ध्यान देना है ताकि ऐसा ना हो कि कल के डेट में अच्छा खासा अपॉर्चुनिटी हमारे हाथ से निकल जाए, ठीक है। तो पहले कंपनी मैं आपको बता देना चाहता हूँ, ट्यूब्स वगैरह बनाती है, जो स्टील के पाइप वगैरह होते हैं ना, स्टील के पाइप बनाती है, ट्यूब वगैरह बनाती है। आप घर बनाते हो, बिल्डिंग बनाते हो, कोई भी इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करते हो, देख लीजिए बड़े बड़े जो बिल्डिंग होते हैं ना अर्बन एरिया में, अर्बन एरिया में ये लोग ज़्यादा फोकस करते हैं क्योंकि वहाँ पर ज़्यादा डेवलपमेंट देखने को मिलता है। तो वहाँ पर जो भी स्टील के लिए स्ट्रक्चर वगैरह होता है ये बना कर देते हैं। और इनका ब्रांड एम्बेसडर भी दो आपको देखने को मिल जाएंगे, एक यहाँ पर आप लोगों ने देखा और एक अमिताभ बच्चन है। दो ब्रांड एम्बेसडर है। इनका सब कुछ जो है मोबाइल से भी आप ऑपरेट कर सकते हो, कुछ भी आपको ऑर्डर देना होगा या कोई भी आपको काम करना होगा तो सारी चीज़ जो है आप यहाँ पर मोबाइल से भी ऑर्डर दे सकते हैं। कोई भी प्रॉब्लम हो, किसी भी चीज़ का मतलब जो है बुकिंग करना हो, तो ये सारे स्टील से रिलेटेड प्रोडक्ट बनाते हैं। क्योंकि आजकल के डेट में देखोगे तो लोहा से कम और स्टील से ज़्यादा काम होता है। आयरन और स्टील में बहुत ज़्यादा फ़र्क है, ऐसा है। इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप बनाने की देखोगे तो जितना लंबी इमारतें आप बनाते हो उतना ज़्यादा ये लोग स्टील का इस्तेमाल करते हैं। स्टील स्ट्रॉन्ग भी होता है और लगभग ये क्या होता है कि लंबे समय तक चलता भी है और हल्का भी रहता है। इससे क्या होता है कि सब तर, सब तरीके से इनका जो है काम हो जाता। तो इस वजह से ऐसी चीज़ों पर ज़्यादा ये लोग ध्यान देते हैं। जहाँ पर ये बताया जा रहा है कि लार्जेस्ट मैन्युफैक्चरर ऑफ, यहाँ पर देख सकते हो स्टील ट्यूब, जो स्ट्रक्चरल स्टील ट्यूब होते हैं ना उनके लिए बहुत बड़ा 50% मार्केट शेयर तो ये खुद ही लेके बैठा हुआ, 50% किसी और को एंट्री भी नहीं, नहीं लेने देता। टाटा स्टील, जे स्टील है, लेकिन उनको मतलब उनसे कई गुना आगे। ये अकेली कंपनी 50% तक का मा, Market कैप्चर करके रखती है और केवल प्रीमियम ब्रांड पोर्टफोलियो ही बेचती है, केवल प्रीमियम, नॉर्मल नहीं रखती है। जो भी लेना प्रीमियम, सब कुछ यहाँ पर जो है महंगाई देने को देखने को मिलेगा। और इनका प्रोडक्ट रेंज भी बहुत ज़्यादा है। कुछ सारे प्रोडक्ट में इन्होंने क्या कर रखा, पेटेंट करवा रखा है कि इसके अलावा और कोई बेच नहीं सकता। और कुछ ऐसे भी प्रोडक्ट है जो पेटेंट के रेंज में है, इन्होंने अप्लाई कर रखा है, वो कभी कभी आने में टाइम लगता है, ऐसा नहीं है कि आपने आज अप्लाई किया और आ जाएगा करके। और इनका जो डिस्ट्रीब्यूटर नेटवर्क है ना बहुत बड़ा है, ट्वेंटी थाउजेंड तो भाई मतलब बहुत ज़्यादा इनका डिस्ट्रीब्यूटर नेटवर्क है। फिफ्टी थाउजेंड से भी ज़्यादा इनके ज़्यादातर रिटेल है भारत के अंदर केवल, मतलब बहुत बड़े लेवल में कंपनी काम कर रहे हैं। यहाँ पर चाहो तो और डिटेल में भी आप देख सकते हो, देख सकते हो। ये आपको बताया जा रहा कि अगर आपको इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करना है शहर में, सरकार मेट्रो बना रही है, देखोगे तो सरकार ने अर्बन एरिया को डेवलप करने के लिए 66 परसेंट जो है हाउसिंग डेवलपमेंट के लिए पैसा बूस्ट किया 66 परसेंट एक्स्ट्रा। तो इससे क्या होता है कि बड़े बड़े अर्बन एरिया में बहुत ज़्यादा बेनिफिट देखने को मिलता है। कंपनी का नाम देख लीजिए A P L Apollo tube limited. और पिछले 10 सालों में इस कंपनी ने जो रिटर्न निकाल के दिया ना 2011 से ये कंपनी आई है और आज के रेट में 2023 है। मतलब 10-12 सालों में जिस तरीके से कंपनी ने रिटर्न निकाल के निकाल के दिया दस हज़ार परसेंट का, और ये एक बहुत बड़ा कंपनी बन चुका है। मतलब अगर आप देखोगे तो आने वाले केवल कुछ सालों में ही ये कंपनी आपको जो है फिफ्टी थाउजेंड परसेंट तक का रिटर्न निकाल के दे चुकी होगी। कितना? फिफ्टी थाउजेंड परसेंट का। आप लोग बोलेंगे भाई इतना पॉसिबल नहीं है। देखो बिल्कुल आपने सही बोला, पॉसिबल नहीं है। ये उन लोगों के लिए पॉसिबल नहीं है जो आजकल के डेट में खरीदेंगे। पॉसिबल बिल्कुल हंड्रेड परसेंट है, लेकिन ये उन लोगों के लिए जिन्होंने बहुत पहले से स्टॉक को खरीद रखा, क्योंकि उनको कंपाउंडिंग रिटर्न मिलेगा, उनको हमसे ज़्यादा रिटर्न मिलेगा इस वजह से। और इसमें देखोगे कई बार टेम्प्रेरी गिरावट देखने को मिला। पिछले पाँच सालों का अगर आप चार्ट पैटर्न अगर आप देखोगे यहाँ पर तो आपको पता चलेगा कि छोटे छोटे गिरावट होते रहते हैं। छोटे छोटे गिरावट यहाँ पर कई बार होता रहता होता रहता, लेकिन लंबे समय में अगर आप देखोगे तो स्टॉक जो है केवल ऊपर ही जाता है। कंपनी के बैलेंस शीट के बारे में, इनकम स्टेटमेंट के बारे में समझते हैं। आप एनुअली देखिए, क्वार्टरली तो अप एंड डाउन होता रहता है। एनुअली अगर देखेंगे तो इसका जो ये आपको देखने को मिला रेवेन्यू, ये देखिए रेवेन्यू और नेट इनकम दोनों बढ़ता जा रहा, दोनों ही बढ़ता जा रहा है अगर आप देखोगे तो। इसके ये ग्राफ में दिखा रहा हूँ ताकि इजी टू अंडरस्टैंड होगा। उसके साथ साथ बैलेंस शीट, बैलेंस शीट भी देखोगे तो ये एनुअली आपको बताया जा रहा, तो कहाँ से कहाँ तक है ये टोटल असेट टोटल लाइबिलिटी है 2019 से 2023 तक इंक्रीमेंट हुआ है, बहुत ज़्यादा इंक्रीज हुआ है, देख लीजिए। तो लंबे समय में इसी तरीके से आपको प्रॉफिट दिखने को मिलता है। कहाँ से कहाँ देख लीजिए, यहाँ से यहाँ, मतलब डबल हो चुका है भाई, ऑलमोस्ट डबल हो चुका, ठीक है। असेट ऑन लाइबिलिटी, तो कंपनी का असेट बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है। और कंपनी का कैश फ्लो देखते हैं तो कंपनी के पास कुछ खास कैश फ्लो नहीं है अभी। और जितने भी बड़े बड़े एनालिस्ट हैं उनका मानना है कि भाई इस कंपनी का जो है रेवेन्यू बढ़ता हुआ नज़र आएगा और अभी भी हायर ही है, और ईपीएस अर्निंग पर शेयर भी बढ़ता हुआ नज़र आएगा फाइनेंशियल ईयर 2024 में, ये एनालिस्ट का मानना है। साथ में अगर आप देखो तो थर्टीन एनालिस्ट ने आप लोगों को ये रिकमेंड किया है, जो बड़े बड़े एनालिस्ट लोग होते हैं वो लोग रिकमेंडेशन एडवाइस आपको देते हैं यहाँ पर, ठीक है। तो वो लोगों का मानना है, थर्टीन में से दस का मानना है कि भाई आप ऐसी चीज़ों को खरीद के चलो, कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली लंबे समय में। हम्म? कुछ लोगों का मानना है कि भाई देखो होल्ड करो, कोई दिक्कत नहीं। केवल एक एनालिस्ट का ये मानना है कि आपको बेचना है। देखो ये भी सही है, बिल्कुल आप लोग बोलेंगे ये सही है तो मैं ये भी बोलूँगा कि ये भी सही है। पूछिए क्यों? क्योंकि भाई कोई बेचने वाला भी तो होना चाहिए ना, तभी लोग आप खरीदोगे। जब कोई बेचेगा ही नहीं तो आप खरीदोगे कहाँ से, है कि नहीं? तो ये भी चलेगा। लेकिन आपको पता चल गया होगा कि भाई 95 परसेंट लोगों का मानना है कि खरीद के ही चलना है। और बहुत सारे लोग डरते हैं कि भाई नहीं भाई मैं तो स्टॉक मार्केट में पैसा नहीं लगाऊंगा, मैं तो म्यूचुअल फंड में लगाऊंगा। कोई दिक्कत नहीं है, सोच अच्छी है आपका, लेकिन अभी मैं आपको कुछ दिखाऊंगा, ठीक है। पहले प्रमोटर्स के पास हिस्सेदारी देख लीजिए कितना है, म्यूचुअल फंड के पास देख लीजिए, म्यूचुअल फंड वाले ने कितना पैसा डाल रखा है देख लीजिए। ऐसी कंपनी में पैसा डाल रखा है, seven point seven one percent हिस्सेदारी तो केवल म्यूचुअल फंड वालों ने खरीदा है पूरी कंपनी का। देखा आप लोगों ने?
फॉरेन इन्वेस्टर्स भी पच्चीस परसेंट है, पब्लिक के पास केवल थर्टी टू परसेंट है। तो इस तरीके से यहाँ पर अगर आप देखोगे तो लोगों ने खरीद रखा, वो तो सारी चीज़ें हो गई। नीचे आइए मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पर, तो भाई प्रमोटर्स ने, फॉरेन इन्वेस्टर्स ने अपनी हिस्सेदारी बढ़ाई है, म्यूचुअल फंड वालों ने भी अपनी हिस्सेदारी बढ़ाई है, थोड़ा ही बढ़ाया है लेकिन बढ़ाया है ना। यहाँ पर कंपनी आप लोगों को बोनस, स्टॉक स्प्लिट, डिविडेंड सारी चीज़ें देती है। लंबे समय के लिए अगर आप रखते हो तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं होने वाली है। डिविडेंड भी दिए दे, देगा कंपनी, रिजर्व भी इकट्ठा करके रखेगा तो आपको बोनस देगा, फेस वैल्यू बढ़ेगा तो आपको स्टॉक स्प्लिट देगा। लंबे समय में सारी चीज़ें मिलता हुआ आपको नज़र आएगा। अगर आप लॉन्ग टर्म के इन्वेस्टर हो तो मैं आपको बोलूँगा ऐसी चीज़ों के ऊपर गिरावट में आप नज़र रख सकते हो, स्टडी कर सकते हो। और अगर आप स्टॉक मार्केट में नए हो तो अपना डीमेट अकाउंट एंजल में ओपन कर सकते हो, जहाँ पर आपका डीमेट अकाउंट बिल्कुल फ्री, डिलीवरी चार्जेस फ्री, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगता है, वो भी इंट्राडे में। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, मिनटों में जाकर अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हैं बिल्कुल फ्री में।